जय श्री राधे भक्तों। हिंदी काव्य में भ्रमर गीत का मूल स्तोत्र श्रीमद् भागवत पुराण है, जिसके दशम स्कंद के छियालीसवें और सैतालीसवें अध्याय में भ्रमर गीत का प्रसंग है। श्री कृष्णचंद्र जी गोपियों को छोड़कर मथुरा चले गए और गोपियां विरह विकल हो गईं। कृष्णचंद्र जी मथुरा में लोक हितकारी कार्यों में व्यस्त रहते थे, लेकिन फिर भी उन्हें व्रज की गोपियों की याद बड़ी सताती थी। तब उन्होंने अपने एक अभिन्न मित्र उद्धव को संदेशवाहक बनाकर गोकुल भेजा। वहां पर गोपियों के साथ उनका वार्तालाप हुआ, तभी एक भ्रमर वहां उड़ता हुआ आ गया। गोपियों ने उस भ्रमर को प्रतीक मानकर अन्योक्ति के माध्यम से उद्धव और कृष्ण पर जो व्यंग किए एवं उपालंभ दिए, उसी को भ्रमर गीत के नाम से जाना जाता है। भ्रमर गीत प्रसंग में निर्गुण का खंडन, सगुण का मंडन और ज्ञान एवं योग की तुलना में प्रेम और भक्ति को श्रेष्ठ ठहराया गया है। आज हम आपके लिए वही भ्रमर गीत यहाँ पर लेकर आए हैं हिंदी में। तो चलिए शुरू करते हैं। गोपी ने कहा, रे मधुप, तू कपटी का सखा है, इसीलिए तू भी कपटी है। तू हमारे पैरों को मत छू, झूठे प्रणाम करके हमसे अनुनय विनय मत कर। हम देख रहे हैं कि श्री कृष्ण की जो वनमाला हमारी सौतों के वक्षस्थल से स्पर्श से मसली हुई है, उसका पीला पीला कुमकुम भी तेरी मूछों पर भी लगा हुआ है। तू स्वयं भी तो किसी कुसुम से प्रेम नहीं करता, यहाँ से वहां उड़ा करता है। जैसे तेरे स्वामी वैसा ही तू। मधुपति श्री कृष्ण मथुरा की मानिनी नायिकाओं को मनाया करें, उनका वह कुमकुम रूप कृपा प्रसाद जो यदुवंशियों की सभा में उपहास करने योग्य है, अपने ही पास रखें। उसे तेरे द्वारा यहाँ भेजने की भला क्या आवश्यकता। जैसा तू काला है वैसा ही वे भी हैं। तू भी पुष्पों का रस लेकर उड़ जाता है, वे ही ऐसा ही करते हैं। उन्होंने हमें केवल एक बार, हाँ ऐसा भी लगता है, केवल एक बार अपनी तनिक सी मोहिनी और परम मादक अधर सुधा पिलाई थी, और फिर हम भोली भाली गोपियों को छोड़कर वे यहाँ से चले गए। पता नहीं सुकुमारी लक्ष्मी उनके चरण कमलों की सेवा कैसे करती रहती हैं। अवश्य ही वे छैल छबीले कृष्ण की चिकनी चुपड़ी बातों में आ गई होंगी। चिच्चोर ने उनका भी चित्त चुरा लिया होगा।
अरे भ्रमर, हम वनवासिनी हैं, हमारे तो घर द्वार भी नहीं हैं। तू हम लोगों के सामने यदुवंश शिरोमणि श्री कृष्ण का बहुत सा गुणगान क्यों कर रहा है? ये सब भला हम लोगों को मनाने के लिए ही तो है। परंतु नहीं, वे हमारे लिए कोई नए नहीं हैं। हमारे लिए तो जाने पहचाने बिल्कुल पुराने हैं। तेरी चापलूसी हमारे पास नहीं चलेगी, तू जा, यहाँ से चला जा। और जिनके साथ विजय सदा रहती है, उन श्री कृष्ण की मधुपुर वासिनी सखियों के सामने जाकर उनका गुणगान कर। वे नई हैं, उनकी लीलाएँ कम जानती हैं और इस समय वे उनकी प्यारी हैं। उनके हृदय की पीड़ा उन्होंने मिटा दी है, वे तेरी प्रार्थना स्वीकार करेंगी। तेरी चापलूसी से प्रसन्न होकर तुझे मुँह मांगी वस्तु देंगी। वे हमारे लिए छटपटा रहे हैं, ऐसा क्यों कहता है तू? उनके कपट भरी मनोहर मुस्कान और बहुओं के इशारों से जो वश में ना हो जाए, उनके पास दौड़ी ना आए, ऐसी कौन सी स्त्री है? अरे अनजान, स्वर्ग में, पाताल में, पृथ्वी में ऐसी एक भी स्त्री नहीं है। औरों की तो बात ही क्या, स्वयं लक्ष्मी जी भी उनके चरण रज की सेवा करती हैं। फिर हम श्री कृष्ण के लिए किस गिनती में हैं? परंतु तू उनके पास जाकर कहना कि तुम्हारा नाम तो उत्तम श्लोक है अच्छे अच्छे लोग तुम्हारी कीर्ति का गान करते हैं। लेकिन इसकी सार्थकता तो इसी में है कि तुम दीनों पर दया करो, नहीं तो श्री कृष्ण तुम्हारा उत्तम श्लोक नाम झूठा पड़ जाएगा। हे मधुकर, देख, तू मेरे पैर पर सिर मत टेक। मैं जानती हूँ कि तू अनुनय विनय करने में, क्षमा याचना करने में बड़ा तेज है। मालूम होता है तू श्री कृष्ण से यही सीख कर आया है कि रूठे हुए को मनाने के लिए दूत को, संदेशवाहक को कितनी चटुकारिता करनी चाहिए। लेकिन तू समझ ले कि यहाँ तेरी दाल नहीं गलने की। देख, हमने श्री कृष्ण के लिए ही अपने पति, पुत्र और दूसरे लोगों को छोड़ दिया, लेकिन उनमें तनिक भी कृतज्ञता नहीं। वे ऐसे निर्मोही निकले कि हमें छोड़कर चलते बने। अब तू ही बता, ऐसे अकृतज्ञ के साथ हम क्या संधि करें? क्या तू अब भी कहेगा कि उन पर विश्वास करना चाहिए? ए रे मधुप, जब वे राम बने थे तब उन्होंने कपिराज बाली को व्याध के सामान छिपकर बड़ी निर्दयता से मारा था। बेचारी शूर्पणखा कामवश उनके पास आई थी, लेकिन उन्होंने अपनी स्त्री के वश होकर उस बेचारी के नाक कान काट लिए और इस प्रकार उसे कुरूप बना दिया। ब्राह्मण के घर वामन के रूप में जन्म लेकर उन्होंने क्या किया? बलि ने भी तो उनकी पूजा की, उनकी मुंह मांगी वस्तु दी और उन्होंने उन्होंने उसकी पूजा ग्रहण करके भी उसे वरुण पाश से बांधकर पाताल में डाल दिया। ठीक वैसे ही जैसे कौआ बलि खाकर भी बलि देने वालों को और अन्य साथियों के साथ मिलकर घेर लेता है और परेशान भी करता है।
अच्छा, अब तो जाने दे, हमें श्री कृष्ण से क्या, किसी भी काली वस्तु के साथ मित्रता से कोई प्रयोजन नहीं है। परंतु यदि तू ये कहे कि जब ऐसा है तब तुम लोग उनकी चर्चा क्यों करते हो, तो भ्रमर, हम सच कहती हैं, एक बार जिसे कृष्ण का चस्का लग जाता है वो उसे छोड़ नहीं सकता। ऐसी दशा में हम चाहने पर भी उनकी चर्चा छोड़ नहीं पा रहे। श्री कृष्ण की लीला रूप कर्णामृत के एक कण का भी जो रसास्वादन कर लेता है, उसके राग द्वेष सुख दुख सारे द्वंद्व छूट जाते हैं। यहाँ तक कि बहुत से लोग तो अपनी दुखमय दुख से सनी हुई घर गृहस्थी को छोड़कर अकिंचन हो जाते हैं, अपने पास कुछ भी संग्रह परिग्रह नहीं रखते और पक्षियों की तरह चुन चुन कर भीख मांगकर अपना पेट भर लेते हैं, दिन दुनिया से जाते रहते हैं। फिर भी श्री कृष्ण की लीला कथा नहीं छोड़ पाते। वास्तव में उनका रस, उनका चस्का है ही ऐसा। यही दशा हमारी हो रही है। जैसे कृष्ण सार मृग की पत्नी भोली भाली हरिणियां व्याध के सुमधुर गान का विश्वास कर लेती हैं और उसके जाल में फंसकर मारी जाती हैं, वैसे ही हम भोली भाली गोपियां भी उस छलिया कृष्ण की कपट भरी मीठी मीठी बातों में आकर उन्हें सत्य के समान मान बैठी और उनके नख स्पर्श से होने वाली अनुभूति का अनुभव करती रही। इसीलिए श्री कृष्ण के दूत भौरे, अब इस विषय में तू और कुछ मत कहना, तुझे कहना ही हो तो कोई दूसरी बात कह। हमारे प्रियतम के प्यारे सखा, जान पड़ता है कि तुम एक बार उधर जाकर फिर लौट आए हो। जरूर ही हमारे प्रियतम ने मनाने के लिए तुम्हें भेजा है। प्रिय भ्रमर, तुम सब प्रकार से हमारे लिए माननीय हो। कहो, तुम्हारी क्या इच्छा है? हमसे जो चाहे मांग लो। अच्छा, तुम सच बताओ, क्या हमें वहां ले चलना चाहते हो? अजी, उनके पास जाकर लौटना कठिन है। हम तो उनके पास जा चुके हैं, परंतु तुम हमें वहां ले जाकर करोगे क्या? प्यारे भ्रमर, उनके साथ उनके वक्षस्थल पर तो उनकी प्यारी पत्नी लक्ष्मी जी सदा रहती हैं, तब वहां हमारा निवाह कैसे होगा? अच्छा, हमारे प्रीतम के प्यारे दूत मधुकर, हमें ये बताओ कि आर्यपुत्र भगवान श्री कृष्ण गुरुकुल से लौटकर मधुपुरी में अब सुख से तो है ना? क्या वे कभी नंद बाबा, यशोदा रानी, यहाँ के घर, सगे संबंधी और ग्वाल वालों को याद करते हैं? क्या हम दासियों की भी कभी बात करते हैं? प्यारे भ्रमर, हमें ये बतलाओ कि कभी वे अपनी अगर के समान दिव्य सुगंध से युक्त भुजा हमारे सिरों पर रखेंगे? क्या हमारे जीवन में कभी ऐसा सुअवसर आएगा?
श्री सुखदेव जी कहते हैं, परीक्षित, गोपियां भगवान श्री कृष्ण के दर्शन के लिए अत्यंत उत्सुक, ललायित हो रही थी, उनके लिए तड़प रही थी। उनकी बातें सुनकर उद्धव जी ने उन्हें उनके प्रियतम का संदेश सुनाकर सांत्वना देते हुए कुछ इस प्रकार कहा। उद्धव जी ने कहा, अहो गोपियों, तुम कृतकृत्य हो, तुम्हारा जीवन सफल है। हे देवियों, तुम सारे संसार के लिए पूजनीय हो, क्योंकि तुम लोगों ने इस प्रकार भगवान श्री कृष्ण को अपना हृदय, अपना सर्वस्व समर्पित कर दिया। दान, व्रत, तप, होम, जप, वेदाध्ययन, ध्यान, धारणा, समाधि और कल्याण के अन्य विविध साधनों के द्वारा भगवान की भक्ति प्राप्त हो, यही प्रयत्न किया जाता है। ये बड़े सौभाग्य की बात है कि तुम लोगों ने पवित्र कीर्ति भगवान श्री कृष्ण के प्रति वही सर्वोत्तम प्रेम भक्ति प्राप्त की है और उसी का आदर्श स्थापित किया है, जो बड़े बड़े ऋषि मुनियों के लिए भी बहुत मुश्किल है। सचमुच ये कितने सौभाग्य की बात है कि तुमने अपने पुत्र, पति, देह, स्वजन और घरों को छोड़कर पुरुषोत्तम भगवान श्री कृष्ण को, जो सबके परम पति हैं, पति रूप में वर्ण किया है। महाभाग्यवती गोपियों, भगवान श्री कृष्ण के वियोग से तुमने उन इंद्रियातीत परमात्मा के प्रति वह भाव प्राप्त कर लिया है जो सभी वस्तुओं के रूप में उनका दर्शन कराता है। तुम लोगों का वह भाव मेरे सामने भी प्रकट हुआ। ये मेरे ऊपर तुम देवियों की बड़ी ही दया है। मैं अपने स्वामी का गुप्त काम करने वाला दूत हूँ। तुम्हारे प्रियतम भगवान श्री कृष्ण ने तुम लोगों को परम सुख देने के लिए यह प्रिय संदेश भेजा है। कल्याणियों, वही लेकर मैं तुम्हारे पास आया हूँ, अब तुम उसे सुनो। भगवान श्री कृष्ण ने कहा है, मैं सबका अनुगत आत्मा हूँ, सब में अनुगत हूँ, इसलिए मुझसे कभी भी तुम्हारा वियोग नहीं हो सकता। जैसे संसार के सभी भौतिक पदार्थों में आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी, ये पांच भूत व्याप्त हैं। इन्हीं से सब वस्तुएं बनी हैं और यही उन वस्तुओं के रूप में हैं। वैसे ही मैं मन, प्राण, पांच भूत, इंद्रियां और उनके विषयों का आश्रय हूँ। वे मुझ में हैं और मैं उनमें हूँ। सच पूछो, मैं ही उनके रूप में प्रकट हो रहा हूँ। मैं ही अपनी माया के द्वारा भूत, इंद्रिय और उनके विषयों के रूप में होकर उनका आश्रय बन जाता हूँ और स्वयं निमित्त बनकर अपने आप को ही रचता, पालता और समेट लेता हूँ। आत्मा माया और माया के कार्यों से पृथक है। वह विशुद्ध ज्ञान स्वरूप जड़ प्रकृति अनेक जीव और अपने ही अवान्तर भेदों से रही सर्वथा शुद्ध है। कोई भी गुण उसे स्पर्श नहीं कर पाते। माया की तीन वृत्तियां हैं, सुषुप्ति, स्वप्न और जागृत। इन्हीं के द्वारा वही अखंड अनंत बोध रूप आत्मा कभी प्राज्ञ तो कभी तेजस तो कभी विश्व रूप से प्रतीत होती है।
मनुष्य को चाहिए कि वो समझे कि स्वप्न में दिखने वाले पदार्थों के समान ही जागृत अवस्था में इंद्रियों के विषयों का चिंतन करने वाले मन और इंद्रियों को रोक ले और मानो सोकर उठा हो, इस प्रकार जगत के स्वाप्निक विषयों का त्याग करके मेरा साक्षात्कार करे। जिस प्रकार सभी नदियां घूमकर समुद्र में ही पहुंचती हैं, उसी प्रकार मनस्वी पुरुषों का वेदाभ्यास, योग साधना, आत्मनात्म विवेक, त्याग, तपस्या, इंद्रिय संयम और सत्य आदि समस्त धर्म मेरी प्राप्ति में ही समाप्त होते हैं। सबका सच्चा फल है मेरा साक्षात्कार, क्योंकि वे ही मन को निरुद्ध करके मेरे पास पहुंचते हैं। गोपियों, इसमें संदेह नहीं है कि मैं तू तुम्हारे नैनों का ध्रुव तारा हूँ, तुम्हारा जीवन सर्वस्व हूँ, किंतु मैं जो तुमसे इतना दूर रहता हूँ उसका कारण है वह यही है कि तुम निरंतर मेरा ध्यान कर सको। शरीर से दूर रहने पर भी मन से तुम मेरी सन्निधि का अनुभव करो, अपना मन मेरे पास रखो। क्योंकि स्त्रियों और अन्यान्य प्रेमियों का चित्त अपने परदेसी प्रियतम में जितना निश्चल भाव से लगता है, उतना आंखों के सामने पास रहने वाले प्रियतम में नहीं लगता। अशेष वृत्तियों से रहित संपूर्ण मन मुझ में लगाकर जब तुम लोग मेरा अनुस्मरण करोगी, तब शीघ्र ही सदा के लिए मुझे प्राप्त हो जाओगी। कल्याणियों, जिस समय मैंने वृंदावन में शारदीय पूर्णिमा की रात्रि में रास क्रीड़ा की थी, उस समय जो गोपियां स्वजनों के रोक लेने से व्रज में ही रह गई थीं, मेरे साथ रास विहार में सम्मिलित न हो सकी, वे मेरी लीलाओं का स्मरण करने से ही मुझे प्राप्त हो गई थीं। तुम्हें भी मैं अवश्य मिलूंगा, निराश होने की कोई बात नहीं। श्री शुकदेव जी कहते हैं, परीक्षित अपने प्रियतम श्री कृष्ण का ये संदेशा सुनकर गोपियों को बड़ा आनंद हुआ। उनके संदेश से उन्हें श्री कृष्ण के स्वरूप और एक एक लीला की याद आने लगी।